हेलो बच्चा पार्टी, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड केम छो। Welcome to SSP, the finest and easiest way to learn the concept, the channel and the platform where you can feel the physics and then you realize that you are in इश्क मोहब्बत विद the subject. आप देख रहे हैं इस प्लेटफॉर्म पर फ्री प्लेलिस्ट है बच्चा लोग, फ्री सीरीज है, प्रचंड series specially for NEET aspirants. And आज का ये क्लास होगा लेक्चर नंबर थ्री, चैप्टर है आपका unit and measurement. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर साल नीट के क्वेश्चन में आप देखिए ये रहता ही रहता है। अभी हाल ही में जो आपका 2023 का एग्जाम गया है उसमें भी ये क्वेश्चन आया है, 2022 में भी आया है, 2021 में भी आया है। और आज हम सीखेंगे vernier caliper and screw gauge, कैसे क्वेश्चंस आते हैं उसकी भी प्रैक्टिस कराऊंगा और पूरा थियरी हम डिटेल में करेंगे। बहुत ही प्यारा वीडियो होने वाला है बच्चा, तो जल्दी से सब्सक्राइब करके be a part of this beautiful family and do not forget to press the bell icon, because यहाँ पर अमेजिंग लेक्चर्स सीबीएसई के और नीट के चैनल पर हमेशा फिजिक्स से रिलेटेड आते रहेंगे बच्चा लोग, ठीक है। तो चलिए let's enter into this amazing session. नए हो बच्चा लोग तो चैनल पे जरूर बन जाना। एंड हाँ, इससे पहले वाला जो लेक्चर है lecture number two unit and measurement का, जहाँ सिग्निफिकेंट फिगर और एरर हमने कराया है, आपने देखा है तो ठीक, नहीं देखा है तो कमेंट में पिन किया हुआ प्लेलिस्ट चेकआउट कर लीजिए। साथ ही आज के क्लास की पढ़ाई हुई नोट्स टेलीग्राम में शेयर की जाती है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज्वाइन कर लेना। तो ये हमारा लेक्चर का फ्लो होगा जहां हम सीखेंगे बच्चा vernier caliper and screw gauge. तो बच्चा ये हमारा लेक्चर का फ्लो रहेगा। एंड साथ ही मेरे प्यारे बच्चों, हम लेक्चर स्टार्ट करें उससे पहले आपको बताना चाहेंगे हमारा सक्सेस मंत्रा बॉक्स चलता है बच्चा, स्पेशली फॉर नीट स्टूडेंट जो स्पेशली मुझसे पर्सनली पढ़ना चाहते हैं, अपने फिजिक्स को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, केमिस्ट्री को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं। पूरे साल हम आपको पढ़ाएंगे बच्चा, लिमिटेड स्टूडेंट है, भीड़ से बहुत अलग होगा। यहाँ फील के साथ लिमिटेड स्टूडेंट्स के साथ आप मुझसे पर्सनली पढ़ के अपने डाउट भी सॉल्व कर सकते हो और अपनी नीट की प्रिपरेशन को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना जा सकते हो। देखिए फिजिक्स में आपको मैं 180 से 180 वाली तैयारी करा दूंगा हमारे पेड बैचेस के अंदर, प्लस केमिस्ट्री के लिए भी 180 में से 180 यानी 360 मार्क्स की गारंटी हमारी। आपको chapter wise DPP, module, live classes मेरे साथ, और आप पर्सनल लेवल पर एकदम कनेक्टेड रहेंगे मुझसे बच्चा। देखो यूट्यूब पर यहाँ सब कुछ फ्री तो आपको मिलने ही वाला है, एज it is हमारा प्रचंड सीरीज चलेगा। लेकिन हमारे पेड बैचेस में बच्चा प्रहार बैच चलता है जहाँ पर बहुत प्यारे प्यारे बच्चे अच्छे तरीके से अपनी तैयारी कर रहे हैं। तो आपको अगर लग रहा है थोड़ा सा भी फियर, डर है, या फिर आप किसी ऑफलाइन का हिस्सा हो या कहीं भी पढ़ रहे हो बट आपको नहीं समझ में आ रहा भीड़ में यार, तो आपको ना फील की ज़रूरत है। और वो बाबा ssp गारंटी देते हैं कि अगर आप हमारे बैचेस को ज्वाइन करोगे तो डेफिनेटली होगा। कहाँ आती है मेरी ये प्रहार बैचेस, जो जहाँ की जो कि बहुत ही मिनिमम स्टूडेंट्स के लिए है, वह है बच्चा क्लास 24 एप्लीकेशन पर है। आपको क्लास 24 ऐप डाउनलोड करना है, नीट सिलेक्ट करना है, फीस बहुत ही मिनिमम है, पूरे साल का, पूरे साल भर का सब कुछ, चैप्टर वाइज डीपीपी मॉड्यूल सब कुछ सिर्फ आठ हज़ार रुपये में है, दो सब्जेक्ट का, physics and chemistry including eleventh and twelfth, everything live classes के लिए। So pay that fees, you will get my videos. First June से बैच स्टार्ट हुआ है तो अभी ज़्यादा छूटा नहीं है, आ जाओ बच्चा, जो आपका छूटा होगा मैं पर्सनली आपको लाइव क्लासेस में ही पढ़ा दूंगा।
तो ज्वाइन कर लीजिए। बहुत सारे खास बेनिफिट हैं इस क्लास के। कुछ भी दिक्कत आ रहा है तो आप इन दो नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर है बच्चा, ये ssp टीम आपको हैंडल कर लेगी, ये हमारी क्लास 24 दोनों ही टीम अवेलेबल रहेंगी, तो आप इन पर कनेक्ट कर सकते हैं और अपने डाउट पूछ सकते हैं। बाबा ssp के सक्सेस मंत्रा बॉक्सेस के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए तो वर्नियर कैलिपर्स के बारे में समझते हैं। बहुत ही प्यारा टॉपिक है एंड, uh, बहुत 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 प्यारा टॉपिक है बच्चा। एक एक चीज़ बारीकी से सुनना, क्योंकि लेक्चर्स को दिल से फॉलो करोगे आपको फिजिक्स के साथ 100% प्यार होगा, <laughs> ये इस चैनल की गारंटी है, ठीक है। तो देखिए वर्नियर कैलिपर्स कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। सबसे पहला चीज़ जो हमारे दिमाग में आता है कि वर्नियर कैलिपर्स होता क्या है। तो देखिए वर्नियर कैलिपर्स ऐसे डिस्टेंस को मापता है या ऐसी चीज़ों के मेजरमेंट को मापने के लिए यूज़ किया जाता है जो हम नहीं माप सकते। काफ़ी छोटे छोटे मेजरमेंट को मापना होता है तो हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे कोई बहुत ही छोटा सा स्फीयर हो गया, मुझे उसके डायमीटर मापनी है, रेडियस मापना है, या हमें डेप्थ मापनी है, डायमीटर मापना है, कोई एक, अ, अ, क्या कहते हैं छोटा सा स्फीयर हो गया या कोई क्यूब हो गया। एक्सपेरिमेंट क्लास 11th में है, स्कूलों के टीचर्स आजकल तो ब-, कहाँ इतना अच्छे से फिजिक्स कराते हैं प्रैक्टिकल, लेकिन बच्चा अगर कोई टीचर करा रहा है तो हेड सैल्यूट है यार। तो आप है ना सीखिए बच्चा, ऐसे इंस्ट्रूमेंट आप पहली बार अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो क्लास 11 में फिजिक्स को सीखिए, जितना अच्छा आप प्रैक्टिकल करेंगे उतना बेहतर है, है ना। तो ये होता है वर्नियर कैलिपर्स। इसको बेसिकली हम लोग जॉस कहते हैं। यहीं पर ना हमारा ऑब्जेक्ट फंसाया जाता है, उसको फंसा करके यहाँ रखते हैं, उसके बाद रीडिंग लेते हैं। ये जो चीज़ आप देख रहे हो ये एडजस्टेबल है, इसको वर्नियर स्केल कहते हैं। दो ही चीज़ मेन होती है। और ये वाला जो पट्टा आप देख रहे हो इसको हम बोलते हैं मेन स्केल। तो कितनी मेन चीज़ें हैं बच्चा कंस्ट्रक्शन में? तीन, main scale, vernier scale and jaws. ये आपका मूवेबल होता है, यहीं पे हमारा ऑब्जेक्ट फंसाया होता है, ठीक है। ये तो कंस्ट्रक्शन की पार्ट हो गई। अब बात करते हैं कि लीस्ट काउंट क्या होता है। ये बड़ा ही, अ, एक्साइटिंग करने वाला चीज़ होता है लीस्ट काउंट, बिकॉज नीट में या जेईई मेंस में जब सवाल आते हैं तो लीस्ट काउंट आता है और बच्चे इसको रटते हैं। आप रटिए मत, रट्टा मारोगे तो बहुत प्रॉब्लम होगा, but this is the place where you can feel the physics and then you realise that कि यार प्यार हो गया मेरे को फिजिक्स के साथ। ध्यान से सुनना, लीस्ट काउंट का मतलब क्या है, फिर हम इस पर चलते हैं। देखिए जब ये इंस्ट्रूमेंट आपके पास होगा तो बिल्कुल डिट्टो ऐसा प्यारा सा डायग्राम आपके लिए बना है, कितनी प्यारी सी सुंदर सी डायग्राम है। तो ये जो वर्नियर कैलिपर्स है ना, पीला वाला जो आपको नीचे दिख रहा है और जो ब्लैक वाला, ये मेन स्केल है, इनके जीरोस को आपस में मिला दीजिए। देखिए यहाँ पर बिल्कुल गैप नहीं, जॉस को आपने मिला दिया। जब आपने जॉस को मिला दिया, जीरो से जीरो लाइन मिल गई, जरा काउंटिंग करिए। यहाँ पर आप काउंट करेंगे तो पाएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, यानी कि 10 वर्नियर स्केल के खाने डिवीजन 9 मेन स्केल डिवीजन के बराबर है। फिर से ऊपर 1 2 3 4 5 6 7 8 9, है ना बच्चा। तो ऊपर का 9 मेन स्केल का डिवीजन नीचे के 10 वर्नियर स्केल डिवीजन के बराबर है, ऊपर बराबर ही दिख रहा है। तो हम क्या कह सकते हैं, 10 V S D is equal to 1 M S D, यानी कि एक वर्नियर स्केल डिवीजन के खांचे की कीमत या फिर, अ, इसकी कीमत जो हो गई वो one upon ten M S D हो गई, यानी कि zero point one M S D हो गई। और ये जो मेन स्केल डिवीजन है बच्चा लोग, ये मेन स्केल डिवीजन, ये, ये सब जानते हैं कितने के हैं, यहाँ से यहाँ तक जो लिखा है वो एम एम का होता है, मिलीमीटर का होता है। इसका मतलब ये हुआ, लीस्ट काउंट का मतलब क्या हुआ, जरा फील करें। लीस्ट काउंट का मतलब ये हुआ कि वह सबसे सूक्ष्म या वह सबसे छोटा मेजरमेंट जो ये डिवाइस माप सकता है वो है आपका 0.1, अ, लीस्ट काउंट। वो होता है आपका जीरो पॉइंट, अ, सॉरी, वो होता है आपका लीस्ट काउंट। अभी मैंने सिर्फ लीस्ट काउंट बोला है, अभी मैं लाता हूँ कि लीस्ट काउंट कितना होता है, क्योंकि डायरेक्ट सवाल पूछे जाते हैं। आई होप आपको ये लाइन क्लियर हुआ होगा। We can see that 10 division of vernier scale आपको गिना दिया is equal to 9 division of main scale. अच्छा सॉरी, हाँ बच्चा लोग, यहाँ 9 एम एस डी है, मैंने 1 क्यों लिखा, सॉरी। 10 वी एस डी, माफी चाहेंगे, is equal to 9 M S D. Clear है बात? तो एक वी एस डी की कीमत 0.9 हो गई, मतलब एक खाने की जो कीमत है वो 0.9 है। अब जरा इसको थोड़ा और जूम करके चलते हैं, इसको थोड़ा सा जूम करते हैं, देखिए और चीज़ आपको बहुत बढ़िया से क्लियर होगा। इसको जूम करते हैं, देखिए जूम करने पर ये कुछ इस तरीके से नंबर आपको दिख रहा है। Now let us zoom into our scale. Initially zero of main scale is coinciding with zero of vernier scale. आप देखिए zero of vernier scale is coinciding with main scale. Main scale के एक खांचे की जो कीमत थी वो 1 मिलीमीटर थी और इसकी बच्चों 0.9 एम एम है। अभी तो देखा आपने, खुल जा सिम सिम, कहाँ गया भाई, पीछे जा। हाँ जी, ये देखिए कितनी है, कितनी है, कितनी, कहाँ गई, कहाँ गई, कहाँ गई, सो वन ये रहा 0.9। तो ये जो है बच्चा वो 0.9 के बराबर है और ये 1 के बराबर है। तो देखो ये थोड़ा सा पीछे है, जब यहाँ पर जूम किया जा रहा है तो यहाँ पता चल रहा है थोड़ा सा पीछे है। इसका मतलब है ये जो डिस्टेंस है उतना ही डिस्टेंस मैं यहाँ जॉस के बीच में फंसा सकता हूँ। ये वाली लाइन अगर खिसक के यहाँ आ जाए तो ये थोड़ा सा यहाँ चला जाएगा, मतलब यहाँ पर मैं कितना फंसा सकता हूँ, कितना फंसा सकता हूँ, मतलब मैं कितने ऑब्जेक्ट को यहाँ पर रख सकता हूँ, इस ऑब्जेक्ट को इतना ही, इतना ही पोजीशन, पोजीशन जो है माप सकता हूँ। तो इसकी जो कीमत हो गई वो सबसे छोटी हो गई, द स्मॉलेस्ट वन, सबसे छोटा, सबसे छोटे को ही लीस्ट काउंट बोला जाता है। तो लॉजिक क्या बैठा कि least count is equal to this 1 M M minus this 0.9। अगर इसको थोड़ा सा इधर कर देंगे तो ये, ये जो वैल्यू है वही यहाँ पर आ जाएगा, है ना। तो ये आपका है 0.9 एम एम। तो वैल्यू निकल के कितनी आई, 0.1 एम एम।
इसका मतलब हुआ कि लीस्ट काउंट है वर्नियर कैलिपर्स का 0.1 mm मिलीमीटर, मतलब मिलीमीटर मतलब 10 की घाते माइनस तीन। आपने ये चैप्टर मुझसे पढ़ लिया है, मिलीमीटर को डेसी सेंटी मिली में करते हैं तो टेन एस टू माइनस थ्री होता है। मतलब जरा सोचिए, एक का हजारवां भाग है ना, एक बटे एक हजार, यही तो होता है टेन एस टू माइनस थ्री। <coughs> तो उतना छोटा जो है, अगर मुझे कोई मेजरमेंट करना है then I have to use vernier calipers. और सबसे छोटा हम वर्नियर कैलिपर से कितना माप सकते हैं, 0.1। 0.1 से भी छोटा अगर होगा तो स्क्रू गॉज होता है, यानी 0.1 mm सबसे छोटा तो मापेगा, इससे ऊपर के तो माप ही लेगा, बट इससे नीचे नहीं माप पाएगा। तो ये उसकी लीस्ट काउंट हुई। और आप जरा देखिए लीस्ट काउंट आपने निकाला कैसे, ये क्या है मेन स्केल डिवीजन, ये क्या है वर्नियर स्केल डिवीजन, यानी लीस्ट काउंट निकालने का तरीका क्या हो गया, तरीका हो गया मेन स्केल डिवीजन बच्चा माइनस में वर्नियर स्केल डिवीजन। पक्की बात, ठीक है। चलो ये देखिए तो आ गया आपका। So we can write that least count of vernier caliper. कितना प्यारा स्लाइड बनाया बच्चों। ये स्लाइड अगर आप डाउनलोड करके रखोगे ना, टेलीग्राम में मिल जाएगा, हर सेशन के बाद जाता है। तो आपकी पूरी फिजिक्स आपको इसी तरीके से सेशन में मिलते रहेंगे, इस चैनल पे लगातार मिलते रहेंगे। तो बच्चों धैर्य रख करके चैनल से पढ़ाई करते रहना, trust me you will be in love with physics 100%। तो मेन स्केल माइनस में वर्नियर स्केल हो गया। ये छोटी छोटी चीज़ें अगर आप ध्यान रखोगे तभी आप न्यूमेरिकल्स बना पाओगे। तो यही आपका वर्नियर कैलिपर्स है, वही यही आपका लीस्ट काउंट है 0.1 mm। अब बात आता है कि थोड़ा और इसको जनरलाइज करते हैं। तो जनरलाइज किस तरह से किया गया है वो देखिए। जनरल केस के लिए अगर N division of vernier scale, N कितना था 10 के बराबर था और मेन स्केल में कितना था बच्चा 9 था। क्या अगर मैं 10 को एन मान रहा हूं तो 9 को तो मुझे एन माइनस वन लेना पड़ेगा, पक्की बात है। अगर मेरे लिए एन 10 है तो ये मेरे लिए 10 माइनस एक है यानी एन माइनस वन है। तो हमने दोनों को इक्वल कर दिया लीस्ट काउंट में, मेन स्केल माइनस में वर्नियर स्केल। और एक वर्नियर स्केल की कीमत कैसे आई, N minus one upon N. देखिए N V S D is equal to N minus one M S D. तो एक वी एस डी की जो वैल्यू हो गई वो आई आपकी एन माइनस वन अपॉन में एन एम एस डी। ऐसे बहुत सारे सवाल बच्चों नीट में बने हैं। 2021 का पेपर आप उठाओगे तो उसमें बिल्कुल ऐसा सवाल डिट्टो पूछा गया है। सो आप ये एन टर्म्स से रिलेटेड भी बात याद रखना है ना, आपको कोई भी नीट में प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर ये छोटी छोटी बातें आप ध्यान रखोगे तो। तो ये V S D N minus one upon N M S D हो गया। अब मैं यहाँ उठा के इसको रख देता हूँ। फिर देखिए यहाँ से अगर आप कॉमन लोगे बच्चा, एम एस कॉमन करोगे तो यह हो जाएगा वन माइनस में एन माइनस वन अपॉन में एन। एलसीएम ले लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो ये एन से एन कटा, यानी एम एस अपॉन में एन हो गया। तो देखो वन एम एस अपॉन में एन हो गया, मतलब लीस्ट काउंट को डायरेक्ट निकाल भी सकते हैं। लीस्ट काउंट के दो फॉर्मूले हो गए, एक तो है V S D M S D minus में वी एस डी, महेंद्र सिंह धोनी में से सब घटा दो, M S D M main scale division Mahendra Singh Dhoni में से सबको घटा दो, पक्की बात है। या फिर दूसरा इसको पूरा सॉल्व करने पर यह आ रहा है, अगर आपको मेन स्केल की कीमत पता है, मेन स्केल का डिवीजन पता है कि वन एम एम है या वट एवर इट इज, उसको डिवाइड बाई एन कर दो। एन क्या है बच्चा? तो N is N division on vernier scale. Please ध्यान रखना कितने खाने हैं वर्नियर स्केल में। क्वेश्चन को चेंज भी कर सकता है, जरूरी नहीं हर बार दस डिवीजन ही मिले, एन के जगह कुछ भी हो सकता है ना, एनटीए है सवाल घुमा सकता है, तो आप तैयार रहिए। और इनके क्वेश्चंस अच्छे अच्छे आते हैं, है ना, तो ये दिमाग में रखो। अब बात आती है कि वर्नियर कैलिपर्स की रीडिंग, मतलब कि जिसको हमने उस न, थे, उसके अंदर, किसके अंदर, जॉस के अंदर फंसाया है, उसमें रीडिंग कैसे लेते हैं। तो उसके रीडिंग का ये फॉर्मूला है कि आप मेन स्केल की रीडिंग पढ़ लीजिए, फिर प्लस बच्चा party the number of division which exactly coincide with the number of main division into least count. तो अब हमारे पास लीस्ट काउंट आ चुका है, अब हमें ये सीखना है कि मेन स्केल और ये कोइंसाइड किससे क्या हो रहा है वो कैसे देखते हैं। तो let us take one example ताकि आपको ये पूरा क्लियर हो जाए। जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर जॉस रखा था और वो जॉस फंसा हुआ है, फंसाया हुआ है किसी ऑब्जेक्ट को ऐसे, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर कोई इस तरह से क्यूब है, मुझे उसका लेंथ वेंथ कुछ निकालना है, ऐसा फंसा हुआ है, कुछ मटेरियल को यहाँ पर फंसा हुआ है जॉस के बीच में, तो ये रीडिंग है ऐसा। अच्छा, ये है आपका मेन स्केल और ये है बच्चों आपका सर्कुलर स्केल। तो मेन स्केल पर आपको सबसे पहले रीडिंग देखनी है, तो आप देखिए इसका जीरो जो है छठे नंबर के आसपास है, तो मेन स्केल को आप एवरेज ले लीजिए छः प्लस आपका 0.1 था लीस्ट काउंट, और आपको ये देखना है कि वर्नियर स्केल का कौन सा डिवीजन कोइंसाइड कर रहा है मेन स्केल के साथ। प्लीज ध्यान से सुने, कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आई रिपीट माई सेंटेंस, सबसे पहले वर्नियर स्केल का जीरो देखिए मेन स्केल के कहाँ पर मैच कर रहा है, इधर लगभग छः नंबर पर, तो ये छः हो गया मेन स्केल की रीडिंग। फिर बच्चा पार्टी क्या करना है, लीस्ट काउंट जो हम निकाल चुके हैं 0.1 इंटू हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, कोइंसाइड किससे हो रहा है। तो देखो ये मैच कर रहा है क्या, नहीं, ये कर रहा है क्या, नहीं, ये कर रहा है एग्जैक्टली। तो ये आपका वन हुआ, ये आपका टू हुआ, तो इंटू हम टू कर देंगे, तो सिक्स प्लस जीरो पॉइंट टू यानी कि सिक्स पॉइंट टू एम एम। मतलब बच्चा यहाँ जो भी चीज़ फंसाई गई है उसका लेंथ आपके पास कितना है, सिक्स पॉइंट टू एम एम है। तीन बातें याद रखो, लीस्ट काउंट कैसे निकालते हैं और लीस्ट काउंट होता क्या है, लीस्ट काउंट का फॉर्मूला क्या है, दैट्स इट। तीनों बातें एक जैसी लगी। लीस्ट काउंट के दो फॉर्मूले, M S D minus V S D, one M S divided by N, and then this formula main scale division plus least count into number which is coinciding with main scale. Easily you will solve the problem. Clear हो गई बात? कैसे क्वेश्चन नीट में पूछे गए हैं वो हम इसी लेक्चर में करेंगे, बने रहिए। अब इसका दूसरा हिस्सा पढ़ते हैं।
ये इन्होंने सॉल्व कर दिया, हमने भी कर लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ेंगे Screw gauge. Screw gauge किस कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। फिजिक्स के लैब में आप जाएंगे तो आपको ये दिखाई देगा। सबसे पहले कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं और ये क्यों यूज होता है हम वो भी समझ लेते हैं। मेन स्केल कितना कम से कम माप पा रहा था? 0.1 mm। अगर मैं आपको एक कॉपर का पतला सा तार दे दूं तो आपको पता है वो कितना पतला है। अब अगर मैं आपसे कहूं उसका डायमीटर मापो, आप बोलोगे यार आदमी पागल हो गया है क्या, उसका डायमीटर कैसे मापे भाई, वो तो बहुत पतला सा है। तो जो चीज़ वर्नियर कैलिपर्स नहीं कर सकती वो हमारा Screw gauge कर जाता है। यानी ये और भी छोटा कोई अगर मेजरमेंट करना है डायमीटर वगैरह, then we use screw gauge. तो इसका मतलब इसका लीस्ट काउंट और छोटा आएगा। अगर उसका 0.1 था, बाय the way इसका 0.01 होता है, याद कर लीजिए मिलीमीटर में अगर चीज़ें होंगी तो, है ना। तो पहली चीज़ Screw gauge का क्यों यूज़ करते हैं, जो चीज़ वर्नियर कैलिपर्स नहीं माप सकता वो हमारा Screw gauge माप लेता है, इसीलिए हमें इसका यूज़ करना पड़ता है। अब आते हैं इसके डायग्राम पर। नीट में डायग्राम से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन बेसिक सीखे रहोगे बच्चा तभी सवाल कर पाओगे। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये वाला स्केल, इसको मेन स्केल कहते हैं। और मेन स्केल पर ये जो लाइन बनी हुई आपको दिखाई दे रही है, इसको इंडेक्स लाइन भी कहा जाता है। कई सारे अच्छे अच्छे रेफरेंस बुक में ये वर्ड यूज़ किया जाता है। मेन स्केल के ऊपर ये जो लाइन है जहाँ पर आपको ऐसे रीडिंग्स होती है, उसको हम इंडेक्स लाइन कहते हैं। ये वो ऑब्जेक्ट है जहाँ जो फंसता है, इसको बोलते हैं बच्चा एनविल। ये फिक्स रहता है, ये सपोर्ट देने का काम करता है ऑब्जेक्ट को। और ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये आपका स्पिंडल है, ये एडजस्टेबल है। जब मैं इसको घुमाऊंगा ये आपका सर्कुलर सर्कुलर स्केल, इसको थिम थिम्बल भी कहते हैं। इसके ऊपर ऐसे पकड़ के इसको घुमाया जाता है, इसको थिम्बल बोलते हैं। हालांकि अगर शुद्ध नाम समझो तो सर्कुलर स्केल सिंपल है। इसको घुमाइएगा ये ऐसे आगे आएगा। इसको स्लीव भी बोला गया है, स्लीव स्पिंडल जो कहना आप कह सकते हैं। आगे वाला भाग स्पिंडल है और ये जो स्केल है उसको स्लीव बोल दिया है, टेक्निकल नाम है। और ये जो लास्ट में है ये है आपका रैचेट, यानी फिक्स करने वाला, इसको ऐसे टाइट कर, कर दीजिए ताकि ऑब्जेक्ट निकल ना सके, राइट। तो ये हो गया आपका कंस्ट्रक्शन पार्ट। मेनली आपको कंस्ट्रक्शन पार्ट में जो चीज़ याद रखनी है वो है कि इसका स्केल का कैसे विभागीकरण किया गया है, डिवीजन कैसे किया है। तीन चीज़ें मेन याद रखो। इंडेक्स लाइन बहुत बार पीवाई के उसमें देखा है, मतलब मेन स्केल की बात कर रहा है। सर्कुलर स्केल, और तीसरा जो है बच्चा लोग वो है आप लोगों का यहाँ पर ये स्पिंडल जिसमें ये फंसता है। तो ऐसा बोल देता है the object is fixed between the anvil and then spindle, तो पता होना चाहिए किसकी बात कर रहा है एग्जाम में, ठीक है। चलो ये आपका कंस्ट्रक्शन पार्ट हो गया। अभी किस सिद्धांत पर काम करता है, इसमें सिद्धांत क्या है भाई? उसमें तो पता था जॉस के बीच में ऑब्जेक्ट को फंसा दिया, तो यहाँ एनविल और स्पिंडल के बीच में इस ऑब्जेक्ट को फंसाइए, तब तक तब तक इस स्क्रू को घुमाते रहिए जब तक कि ये टाइट नहीं हो जाता।
अब सोचो मैं इसको घुमाऊंगा तो इसका प्रिंसिपल ये है कि जब इसको घुमाओगे, सर्कुलर दोगे, तो ये ऐसे लीनियरली आगे मूव करता है, है ना। वही चीज लिखा है, the linear distance moved by the screw head is directly proportional to the amount of rotation given to the screw. Screw को आप जितना रोटेट करोगे वो उतना आगे जाएगा। जैसे नट बोल्ट होता है, हम ऐसे नट टाइट करते हैं वो उतना आगे जाता है। इट्स अ सिंपल प्रिंसिपल, रटो मत। नट बोल्ट में क्या खास होता है, जैसे बच्चों ये नट है, ये बोल्ट है, आप बोल्ट टाइट करते हो, टाइट करने का मतलब आप रोटेशन देते हो और बोल्ट नीचे आते जाती है। तो बोल्ट कर क्या रही है, लीनियर डिस्टेंस कवर कर, कर, कर रही है। क्या ये linear distance is directly proportional to the rotation given to it? Answer is yes. तो ये इस प्रिंसिपल पे काम करता है, हम जितना टर्न्स देते हैं फिर ये घूम जाता है। अब बात करते हैं कि इसका लीस्ट काउंट कैसे निकालते हैं। तो जरा इस पॉइंट को ध्यान से समझना। अगर इस सर्कुलर डिवीजन के अंदर इसमें एन डिवीजन्स हैं, जनरली 100 डिवीजन्स होते हैं, 0 1 2 3 4 5 6, आपको देखेंगे मटेरियल, ये इंस्ट्रूमेंट, तो आपको पता भी चल जाएगा। जो पहली बार देख रहे हैं बच्चा, स्कूल के लैब को जरूर यूज़ करिए, विद्यालय जाइए, विद्या मंदिर होता है बच्चा, सिर्फ कंपटीशन के चक्कर में मत पड़ा करिए। ये दुनिया जो है बहुत गलत कर रही है इस वक्त एजुकेशन सेक्टर के अंदर। लोग बस कंपटीशन कंपटीशन का नाम कराते हैं, लेकिन बच्चों को रियल फील नहीं करवाते, सिर्फ न्यूमेरिकल्स बस ये करते रहो। बट असली फिजिक्स वो है जहाँ पर आप फिजिक्स को अप्लाई करना सीखो। तो आप प्लीज़, मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि बच्चा डमी अगर कर भी रहे हो तो भी स्कूल में एक बार दर्शन लेकर के इन सब इंस्ट्रूमेंट को देखिए, फील करिए, महसूस करिए, है ना। अधिकतर ऐसा देखा जाता है कि कोटा में बच्चे आ, करते हैं, कोचिंग्स में जाते हैं, पर फिर वो स्कूल में मुझे नहीं लगता जाते हैं। हो सकता है मैं गलत हो सकता हूँ, बट अधिकांशतः मैंने यही देखा है। तो इन सब चीज़ों से थोड़ा बचिएगा बच्चा, राइट। स्कूलों के अंदर जाइए, एक्सपेरिमेंट करिए। बहुत सारे स्कूल ऐसे हैं कि जो कराते हैं बढ़िया से, और बहुत लोग ऐसे हैं, दोनों तरह की चीज़ें सिचुएशन है, तो आप सिचुएशन <laughs> देख करके काम करिएगा, राइट। मैं आता हूँ वापस अपने मुद्दे पर। तो इसके अंदर अगर मान लो कैपिटल एन डिवीज़न है और इसमें मैंने रोटेशन दिया, दो रोटेशन, तो नंबर ऑफ रोटेशन को हम स्मॉल एन से रिप्रेजेंट करेंगे और नंबर ऑफ डिवीजन को हम कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करेंगे। तो देखिए लीस्ट काउंट का फॉर्मूला ये बनता है, याद रखिए, main scale upon capital N into small N. अगर आप ध्यान से देखो तो ये इक्वेशन बिल्कुल वर्नियर कैलिपर्स के इक्वेशन जैसा है। वर्नियर कैलिपर्स के स्कूल के, के अंदर भी हमारा जो लास्ट में इक्वेशन आ रहा था वो ऐसा था, one M S divide by capital N. बस यहाँ कैपिटल एन के साथ स्मॉल एन भी ले लो, क्योंकि नंबर ऑफ डिविजन्स करोगे तभी ये मैटर करेगा, तभी ये आगे जाएगा, है ना। और बच्चा ये जो एम एस अपॉन एन है ना, इसको पिच बोलते हैं। अब पिच क्या होता है? पिच का मतलब होता है लीनियर डिस्टेंस। अगर आप इसको ऐसे घुमाते हो, जैसे मान लीजिए ये ऐसे, आपने घुमाया, दो बार घुमाया, तीन बार घुमाया, चार बार घुमाया, तो ये जो दो सर्कुलर टर्न्स के बीच का गैप है ना, इसे हम पिच कहते हैं। तो हमने कितना घुमाया और कितना मेन स्केल आगे बढ़ा, उसी को हम पिच बोलते हैं। यानी लिस्ट काउंट निकालने का फॉर्मूला यहाँ पर क्या हो गया, दो हो गया। पहला है one M S divided by capital N into small N. फिर से रिपीट करता हूं, कैपिटल एन सर्कुलर डिविजन्स है, नंबर ऑफ सर्कुलर डिविजन्स है। ये सवालों के हिसाब से बदला जा सकता है, बट आम नॉर्मली अधिकांशतः ये जो होता है सौ जितना डिविजन्स होता है सर्कुलर डिवीजन। और स्मॉल एन क्या है, नंबर ऑफ रोटेशन है जो हम देंगे जिससे वो आगे बढ़ेगा। Is it clear? Good. फिर दूसरा फॉर्मूला क्या है, pitch divided by capital N. आप विश्वास नहीं मानेंगे बच्चा, विश्वास मानिए क्योंकि इस चैनल पर आपको नीट के लगातार लेक्चर्स मिल रहे हैं। एक सवाल ऐसा पूछा है NEET 2022 में कि 21 में, हो सकता है नंबर आगे पीछे, बट ऐसा सवाल आप देखेंगे पीवाई क्यू उसके अगर दीवाने आप कर रहे हैं तो, नहीं है तो करा करिए बच्चा लोग, बिकॉज पेड बैचेस में तो बच्चों को बहुत अच्छे से मैं हैंडल कर रहा हूँ, बट यूट्यूब पे मैं बड़े दिल से मेहनत कर रहा हूँ। अब आप कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो ये नहीं पता चलता यूट्यूब पर, बट यार देखो मैं तो अपनी आखिरी सांस तक बच्चों को पढ़ाने वाला हूँ, irrespective of what the number of students are watching. मैं दिल से करा रहा हूँ, बहुत दिल से, सारे शिद्दत से आपको लेक्चर दे रहा हूँ। तो मैं इस मुद्दे पर था, हाँ, पिच डिवाइडेड बाई कैपिटल, हाँ मैं इस पर था कि एक सवाल ऐसा आया था कि there are 200 number of divisions on the in the screw screw gauge and its pitch is this, pitch है 1000, what is least count. ऐसे सवाल भी आए हैं नीट में, बिल्कुल ऐसे ही सवाल आए, आंकड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, ये फॉर्मूला लगा करके आंसर कर सकते हैं। So it is very very important कि आप नीट की तैयारी अगर कर रहे हो तो फिजिक्स में मार्क्स लाना सच में आसान है, लेकिन बाकी के महंगे महंगे कोचिंग्स में बड़े बड़े एडटेक एजुकेशन चैनल ने जो इतना एड्स चलाते हैं वो इतने गंदे तरीके से परोस दिया है कि, कि फिजिक्स को कि बच्चों को लगता है यार मुझे इस चैप्टर में सच में इतना टाइम देना पड़ेगा। ऐसा कुछ नहीं है बच्चा, सच बताऊं सरफेशियल नॉलेज के क्वेश्चंस आते हैं नीट में और सही टीचर से आपको पढ़ना होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं पेड बैचेस में जो करा रहा हूँ बस यही हो गया, ऐसा नहीं है। There are so many teachers irrespective of number of views and all, वो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं बच्चा। आपको जिससे समझ में आता है ना उससे पढ़िए, ये मत देखिए कि कितने लोगों ने इसे देखा है। ये स्टूडेंट्स का थोड़ा सा एक गलत चीज़ है, बोलता हूँ मैं हमेशा सही बोलता हूँ, कुछ लोगों को फिर बुरा लग जाता है लेकिन सही बोलता हूँ। तो ये चीज़ हो गई लीस्ट काउंट। अच्छा, अब इसकी रीडिंग कैसे निकालते हैं? वहाँ क्या था महेंद्र सिंह धोनी, यहाँ पर भी है main scale reading, Mahendra Singh Dhoni, division नहीं रीडिंग बोल दीजिए, प्लस लीस्ट काउंट और सर्कुलर स्केल का कौन सा हिस्सा इंडेक्स वाले लाइन के साथ कनेक्ट कर रहा है। जैसे देखिए ये इंडेक्स लाइन है, हॉरिजॉन्टल लाइन, इंडेक्स लाइन भी कहते हैं मेन स्केल का। अब यहाँ पर आप देखिए ये 20 है, ये 21 है, ये 22 है, तो इसकी ये वाली लाइन इसके साथ मैच कर रही है। जैसे वहाँ क्या था, वर्नियर स्केल का कौन सा वाला स्केल मैच कर रहा था। तो यहाँ क्या देखना है, सर्कुलर स्केल है वर्नियर के जगह पर, तो सर्कुलर स्केल का कौन सा डिवीजन मैच कर रहा है तुम्हारे इंडेक्स वाले लाइन के साथ, तो बाईसवां है, तो बाईस इंटू लीस्ट काउंट कर दीजिए। जनरली इसका जो लीस्ट काउंट होता है वो जीरो पॉइंट जीरो वन होता है बच्चा, है ना। एंड, uh, कैसे zero point zero one, because one divided by क्या था, नंबर्स ऑफ डिवीजन कितने हैं, हंड्रेड, <coughs> तो वन बाई हंड्रेड कितना हुआ, जीरो पॉइंट जीरो वन। तो आप देखिए zero point zero one zero point one से भी छोटा है। तो और अगर छोटी चीज़ों में जाना है वी यूज़ स्क्रू गॉज, तो ये आपका आंसर आ जाएगा टू पॉइंट टू एम एम। अच्छा, ये मेन स्केल का रीडिंग कैसे लिए, तो ये जो यहाँ दिखेगा, ये घुमाने पर अगर दो दिख रहा है तो दो, अगर यहाँ रहता तो एक होता, यहाँ दो दिख रहा है ना, इसलिए सर्कुलर स्केल का, मेन स्केल का दो एम एम, बाईसवां खाना मिल रहा है और लीस्ट काउंट आपका जीरो पॉइंट जीरो वन है ना, आसान। ठीक है, अब आपको मैं बताता हूँ इनके सवाल, तो आपको और क्लैरिटी मिलेगी। देखिए ये रहा सवाल आपका। अच्छा, इसमें एक और चीज़ है बच्चा, थोड़ा एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा। कई बार क्या होता है और चीज़ें आ जाती हैं, वैसे नीट में नहीं आता, जेई मेंस में आता है, बट फिर भी एक बार पूछा जा चुका है। जीरो एरर, पॉजिटिव एरर और नेगेटिव एरर, क्या चीज़ है ये? एरर मतलब गलती होती है। जीरो एरर का मतलब होता है जब जीरो वाला खाना सर्कुलर स्केल का इंडेक्स लाइन के साथ मैच कर रहा हो तो जीरो एरर है, कहीं कोई गलती नहीं है उसमें इंस्ट्रूमेंट। लेकिन बच्चा अगर जीरो नीचे रह जाए, कहाँ रह जाए, नीचे रह जाए, तो समझ जाइए पॉजिटिव एरर है। और अगर जीरो ऊपर रह जाए तो समझ जाइए बच्चा नेगेटिव एरर है। अब नेगेटिव एरर है तो उतना आप जोड़ दोगे, पीछे ले आओगे तो प्लस हो जाएगा, पॉजिटिव एरर है उतना घटा दोगे तो वापस जीरो पर आ जाएगा। बेसिकली जैसे यहाँ जीरो है, ऐसा समझिए यहाँ जीरो है तो जीरो एरर सर्कुलर, ये है आपका इंडेक्स लाइन, ये वाली लाइन, और इधर है आपका सर्कुलर डिवीजन का जीरो, जीरो एग्जैक्टली इसके सामने जीरो एरर, लेकिन जीरो यहाँ पर है तो नेगेटिव एरर हो गया, सॉरी पॉजिटिव एरर हो गया। हाँ, और अगर जीरो यहाँ है तो नेगेटिव एरर है, तो घटा दीजिए, सॉरी प्लस कर दीजिए, ऊपर नेगेटिव एरर है तो प्लस कर दीजिए, प्लस कर देंगे तो जीरो पर आ जाएगा। और अगर बच्चों पॉजिटिव है तो घटा दीजिए तो वापस जीरो पर आ जाएगा। चलो अब देखो इसके सवाल, आपको मजा आएगा। NEET 2021 का सवाल है बाबू, क्या पूछ रहा है? स्क्रू गॉज है भैया, मेन स्केल रीडिंग जीरो है, सर्कुलर स्केल का रीडिंग बावन डिवीजन है। फिर कहता है given that one M M on main scale correspond to hundred division, clear? One divide by hundred कर दूंगा तो मुझे लीस्ट काउंट मिल जाएगा which is zero point zero one. The diameter of the wire from the above data is, जिस बच्चे को फॉर्मूला पता है ऐसे कर देगा। सर्कुलर मेन स्केल की रीडिंग जीरो एम एम तो हट गया, प्लस लीस्ट काउंट है आपका zero point zero one into fifty two, तो zero point zero one into fifty two कर दीजिए बच्चों, तो आपका आंसर निकल करके आ जाएगा zero point zero five two centimetre. अच्छा, एम एम से सेंटीमीटर में जाना है तो divide by ten, basic knowledge.
चलिए अगला सवाल देखिए, नीट में पूछा है, उड़ीसा स्टेट में आया हुआ है, 2019 का सवाल है। Main scale of vernier caliper has N division per centimetre. यहाँ पकड़ लीजिए, main scale of vernier caliper has N division per centimetre, मतलब कि जो मेन स्केल के खाने की कीमत है बच्चा वो क्या हो गई सेंटीमीटर में। N division of the vernier scale coincide with N minus one division of main scale. क्या आप ऐसा लिखेंगे यहाँ पे कि भैया N N V S D is equal to N minus one M S D, theory में हमने किया। So the least count of the vernier calipers is, तो देखिए तो आपका N V S D is equal to N minus one V S D हुआ, यहाँ से एक वी एस डी की कीमत इतनी आ गई, लीस्ट काउंट आपका होता है M S D minus V S D, तो one minus N minus one solve किया तो one upon N M S D. अच्छा, one M S D is equal to आपका वन अपॉन एन सेंटीमीटर दिया ही है इस क्वेश्चन में, यही तो बोला है, यानी कि एम एस डी की कीमत वन अपॉन एन है, तो आपका आंसर कितना आ गया one upon N square centimetre. चलिए अगला सवाल देखिए, एक centimetre on the main scale of vernier caliper is divided into ten equal parts. अच्छा सवाल है, पढ़िए। एक centimetre on a main scale of vernier caliper is divided into ten equal parts, तो एक पार्ट्स की कीमत पता चलनी चाहिए। If ten division of vernier coincides with the eight small division of main scale, then the least count of the vernier caliper is. देखिए बच्चा, तो यहां पर क्या कह रहा है, यहां पर कह रहा है one centimetre on the main scale of vernier caliper is divided into ten equal part, यानी कि जो वन सेंटीमीटर है वो दस इक्वल पार्ट्स ऑफ एमएसडी के बराबर है, है ना। तो एक मेन स्केल डिवीजन की जो वैल्यू हुई वो वन अपॉइंट टेन सेंटीमीटर हुई कि नहीं हुई, पता चल गया। ठीक है, आपसे बोलता है लीस्ट काउंट, लीस्ट काउंट हम कैसे निकालते हैं, एमएसडी माइनस में वीएसडी से। अच्छा, यहाँ क्या लिखा है, टेन डिवीजन ऑफ वीएसडी, तो ten VSD is equal to eight MSD, ये जैसे हम थियरी पढ़े उस हिसाब से चल रहा है। तो एक वीएसडी की जो कीमत हो गई बच्चा वह जीरो पॉइंट आठ एमएसडी हो गई, तो वीएसडी आपका हो गया जीरो पॉइंट आठ एमएसडी और ये है आपका वन एमएसडी तो है ही, तो वन माइनस में जीरो पॉइंट एट यानी कि कितना हो गया जीरो पॉइंट टू एमएसडी, और एक एमएसडी के जो खाने की कीमत है वो है आपका वन डिवाइडेड बाई टेन, यानी two divided by two divided by hundred, तो जीरो पॉइंट जीरो टू सेंटीमीटर। लीजिए आंसर, दैट्स इट। चलो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। अच्छा, अब ये क्वेश्चन को हम आपको प्रैक्टिस के लिए देंगे, बिकॉज जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे मज़ा नहीं आएगा। In just thirty minute of content we have done the entire concept of screw gauge and आपका वर्नियर कैलिपर्स बच्चा। इसके अलावा एक स्फेरोमीटर भी होता है, but that is not related to the medical students that is related to JEE Mains. I hope बच्चा आपको ये वीडियो पसंद आया है, जरूर शेयर करिएगा। सिर्फ 30 मिनट में आपको पूरा समझा दिया है, अब काम करना भूलना मत। ये मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करूंगा, अलॉन्ग विद दिस आपको और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस दूंगा। देखिए यूट्यूब पर जो बच्चे मुझसे पढ़ रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, और वो किसी कारणों की वजह से पेड बैचेस कहीं पर और ज्वाइन नहीं कर सकते या मेरी बैचेस ज्वाइन नहीं कर सकते, उनको मैं बताऊंगा कि ये सिलेबस आपका ख़त्म हो जाएगा बच्चा 2024 के एग्जाम से बहुत पहले ही। आप बस लेक्चर्स को दिल से फॉलो करो, जो मैं कहूँ वो करते रहो, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहो, keep doing P Y Qs, trust me आपका नीट का फिजिक्स में बहुत अच्छा मार्क्स आएगा, ठीक है। अलॉन्ग विद दैट अगर आपको लगता है कि नहीं यार 8000 रुपीज़ में ही हम भैया से पढ़ सकते हैं, तो ज्वाइन करो यार हमारी पेड बैचेस, बिकॉज वहाँ पे बहुत लिमिटेड स्टूडेंट्स है बच्चा। चैप्टर वाइज डीपीपी मॉड्यूल, अभी दो ही क्लास हुई है, बच्चों के साथ पर्सनल डिस्कशन, बच्चों के साथ नंबर शेयर होते हैं, मैं पर्सनली खुद डेली बात करता हूँ बिकॉज बहुत ही लिमिटेड स्टूडेंट है। हम पे कोई प्रेशर नहीं है कि हमें ऐड चला करके इतने सारे बच्चे लेकर के आना है। हम बहुत ही लिमिटेड स्टूडेंट्स को कैटर कर रहे हैं, स्पेशली वो जो फिजिक्स को सीखना चाहते हैं, केमिस्ट्री को सीखना चाहते हैं, है ना। हम कोशिश कर रहे हैं बायो की भी फैकल्टी इसी फीस में हम आपको प्रोवाइड कर देंगे बहुत जल्द। लेकिन अभी to be very honest physics और केमिस्ट्री का सक्सेस मंत्रा बॉक्स है बच्चा, in just 8000 download class 24 app and just join us, है ना। चलिए मिलते हैं बच्चा लोग आप लोगों से अगले क्लास में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें एंड मुस्कुराहट के साथ फिजिक्स पढ़ते रहें। Bye, take care, love you all, thank you so much, bye, जय हिंद।